नमस्कार, आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी कलाकंद की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे आप बहुत ही कम सामान और कम समय में घर पर रखी चीज़ों से ही बना सकते हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट और दानेदार बनी है। घर पर बनाई हुई मिठाई या कोई भी चीज़ हम बड़ी ही शुद्ध बनाते हैं। तो चलिए अब हम इसको बनाते हैं। पनीर को बारीक वाली साइड से ग्रेट कर लेंगे। यहाँ पर पनीर मैंने एक कप लगभग 150 ग्राम लिया है। पनीर बड़े टुकड़ों में नहीं होना चाहिए। अगर पनीर घर पर बनाया है तो आप इसे बिना ग्रेट किए भी डाल सकते हैं। पनीर क्रम्बल हो गया है। अब हम एक मोटे तले की कढ़ाई लेके उसे बिना गैस पर रखे ही उसमें पनीर डाल देंगे। एक कप मिल्क पाउडर, आधा कप दूध और एक बड़ा चम्मच घी डाल देंगे। आप घी की जगह मलाई या क्रीम भी डाल सकते हैं। अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो गई हैं। इस तरीके से ये एक बैटर बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम इसको पकाते हैं। कढ़ाई को गैस पर रखेंगे। गैस को हाई मीडियम फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए पका लेंगे। इसे तब तक पकाना है जब तक ये पैन ना छोड़ने लगे या जमने वाले कंसिस्टेंसी में ना आ जाए। मिक्सचर गाढ़ा होना शुरू हो गया है। इसे लगातार नीचे से भी अच्छी तरह से कड़छी से चलाते हुए हिलाते रहें ताकि ये मिक्सचर कढ़ाई में ना लगे। आप इसे चाहें तो लो फ्लेम पर भी पका सकते हैं। ये पहले से गाढ़ा होता जा रहा है। अब हम इसे थोड़ा सा और पकाएंगे। मिक्सचर पैन को छोड़ने लगा है। गाढ़ा भी होकर मावा की तरह दिखने लगा है। इसमें थोड़ा सा गीलापन है, मॉइस्ट है, ये सूखा नहीं है, बिल्कुल सही बना है। जमने वाली कंसिस्टेंसी में आ गया है और ये काफ़ी गाढ़ा भी हो गया है। इसे हम सेट कर सकते हैं। इसमें डाल देंगे एक कप चीनी और इसकी जगह आप शुगर पाउडर या मिश्री भी डाल सकते हैं। चीनी मिक्सचर में अच्छी तरह से घुल जाए इसके लिए हम दो तीन मिनट तक पकाएंगे, क्योंकि चीनी गर्म होने पर पानी छोड़ती है और ये गीला हो जाता है। दो से तीन मिनट इसे लगातार मीडियम हीट पर गाढ़ा होने तक पकाएंगे। मिक्सचर अच्छी तरह से पक गया है, पैन भी छोड़ने लगा है।
दो तीन मिनट पकने के बाद इसमें इलायची पाउडर डालकर इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्सचर तैयार है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। आप ध्यान रखें कि मिक्सचर को ज़्यादा पकाना नहीं है, इसमें थोड़ी सी नमी रहनी चाहिए, तभी बर्फ़ी सॉफ्ट और मॉइस्ट पकेगी, ये सूखी नहीं होगी। कलाकंद का मिक्सचर पककर तैयार हो गया है। इसे गैस के ऊपर से निकाल लेंगे। एक प्लेट लेंगे, प्लेट को ग्रीस कर लेंगे अच्छी तरह से, या आप इसकी जगह बटर पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। प्लेट को ग्रीस करके हम मिक्सचर को प्लेट पर डाल देंगे और स्पून या स्पैचुला की सहायता से उसके पीछे घी लगाकर उसको प्रेस करते हुए शेप दे देंगे। आप उसको कोई भी शेप दे सकते हैं। अगर गोल देना चाहते हैं तो गोल बाउल पर शेप दीजिए। इसको हमने अच्छी तरह से सेट कर दिया है। एक घंटे तक फ्रिज में रख देंगे। एक घंटे के बाद फ्रिज में ये कलाकंद अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब हम इसके ऊपर कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। लंबे बारीक टुकड़ों में कटा हुआ बादाम, पिस्ता डाल देंगे। आप अपने पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। कलाकंद बनकर तैयार हो गया है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और लाइक भी करना, शेयर भी करना। चलिए अब हम इसको काटते हैं। आप कोई भी शेप इसको दे सकते हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। कभी मीठा खाने का मन हो तो जल्दी से इसको हम बना भी सकते हैं और इसे आप ज़रूर बनाना और बनाकर बताना कि ये कैसा बना है। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है और जल्दी भी बन गया है। मेरी वीडियो को शेयर करना और अपने अनुभव ज़रूर बताना कि ये कैसा बना है। लीजिए, कलाकंद बनकर तैयार हो गया है। दानेदार, स्वादिष्ट और देखने में जितना सुंदर दानेदार दिख रहा है, खाने में उतना ही मज़ेदार और स्वादिष्ट है। इसे आप किसी भी त्यौहार या फंक्शन में बना सकते हैं। तो चलिए अब हम इसको सर्व करते हैं। मज़ा लीजिए, आनंद लीजिए। देखने के लिए आपका धन्यवाद। नमस्कार।